पिछले फास में मैंने आपको उपसर्ग पता पड़ाया था, तो आज मैं आपको प्रत्य समझाने जा रही हूँ, उपसर्ग यानी प्रफिक्स था वैसे ही प्रत्य यानी सफिक्स ठीक है? शब्द के πीछे जब जुड़ता है, उपसर्ग में क्या था? शब्ड के पहले जु यहां पर मैंने लिखा है जो शब्द आंग्ष यानि शब्द का आंग्ष किसी शब्द के बाद में लगकर नए शब्द का निर्मान करता है उन्हें हम क्या कहते हैं प्रत्य कहते हैं तो प्रत्य का अर्थ मैंने क्या कहा है तो प्रत्य हमेशा ध्यान रहे शब्द के पीछे लगता है और जो उपसर्ग है वो आगे लगता है तो इसके लिए आपका जो हिंदी साहित्य का इतिहास किताल है उसका आप उधारन के तौर पर प्रिष्ट संख्या 280 में आपको मिल जाएगा तो आपका जितने भी प्रत्य आएंगे परिक्षा में बोलो या बोर्ड से जितने भी कोश्यन आएंगे वह सब आपके पाठ्टी पुस्तिका से संबंधित ही रहेगा तो चूंकि आपका सिलेबस में मेरे राम का मुक भीग रहा है यह चैप्टर है और इसके अलावा जो है मैं नर्ग से बोल रहा हूं तो उसी से संबंधित मैं कुछ प्रत्य आप लोगों को प्रैपिस करवा रही हूं तो सबसे पहले मै कहने जैसे एक शिदा यहाने घर कोठ्र में में लक्राइब सकता वाक यहानीकु कोठ्र में कोठ्र में कोठ्र वड़़कर फे, क्वायी में क्या हो 嘿 Ohrum रोच प्रत्य प्रत्य कोठ्र जढ़ एक कोठ्र शक्छ ऑख शब्द देखो राजकिय, राजक के साथ यहां पे बड़ीई के मात्रा है, नगरिय शब्द बन जाता है. अगला शब्द देखो, मैंने दिया है रक्षित, रक्षित का देखो रक्षा, रक्षा के साथ इत जुड़कर क्या बन जाता है? शब्द बनता है रक्षित अगला देखो उदासी उदासी तो उदास के साथ इत्प्रक्त्य जुड़कर क्या है? इत्प्रक्त्य जुड़कर शब्द बनता है उदासी नागिन का देखो नाग के साथ इन जुड़कर क्या शब्द बना है? नागिन, नाग के साथ यहाँ पे गव में छोटी ए की मात्रा है, इसलिए यहाँ पे छोटी ए की मात्रा होगी, और यदि जहाँ बड़ी ए की मात्रा रहती है, तो वहाँ पर बड़ी ए की मात्रा जोटी है, अंधेरी, यहाँ पे बड़ी ए है, तो अंधेर के साथ ए, आतंक आतंक के साथ क्या है इत परिशानी परेशनी के साथ क्वित कवित कवित का प्रत्य जुढ्य कर करने प्रत्य प्रिथक करना है तो जब भी प्रत्य प्रिथक करोगी तो मूल शब्द एवंग प्रत्य दोनों लिखना पड़ेगा ऐसा मत करना कोठा प्लस री अगर अगर कोठा के साथ जोड री लिखोगे तो वहाँ पर आपको कोई अंक नहीं मिलेगा, आपको मूल शब्द और प्रत्य इस प्रकार का हेडिंग देखर ही आपको सारे लिखने पड़ेंगे, जो भी आएगा वह उस हिसाब से लिखना पड़ेगा, आगे शब्द देखो लताएं, लताएं में देखो लता, लता के साथ ए प्रत्य क्या शब्द बना, प्रतिष्ठित, स्वभाविक, स्वभाव के साथ एक प्रत्य जुड़कर शब्द बनता है, स्वभाविक, वैसा ही है प्रमानित, प्रमान के साथ इत, इत प्रत्य जुड़ता है, बनता है शब्द प्रमानित, अगला देखो व्यक्तित्व, व्यक्ति क अगला देखो महीना महा के साथ इना महीना शब्द बनता है महा के साथ इना जुड़कर शब्द क्या बनता है महीना फिर है देखो अगला शब्द अन्मनेपन तो अन्मने के साथ पन जो है वह प्रत्य है प्रत्य जुड़कर शब्द बनता है अन्मनेपन बस अगर कर दोगे तो number नहीं मिलेगा आपको अलग करके उसे आपको दिखाना पड़ेगा नीरसता नीरस के साथ ता प्रत्य जुड़कर शब्द बनता है नीरसता अगला शब्द देखो यहाँ पर मैंने उधारन के तोर पर दिया है मानविय मानव के साथ यह प्रत्य जुड़कर मैंने क्या शब्द बनाया मानविय तो अगला और एक शब्द देखो क्या है उपरी उपर के साथ शब्द क्या है यहाँ पर प्रत्य जुड़ता है यह तो उपर के साथ यह जुड़कर शब्द बनता है यह प्रत्य जुड़कर उपरी इसके बाद मैं जो है आपको अगला जो चैप्टर है मैं नर्ग से बोल रहा हूँ उससे संबंदित मैं कुछ आपको प्रत्य के उधारन मन्द शब्द मूल शब्द प्रत्य के उधारन दूंगी इसले च्लास में मैंने आपको मेरे राम कमुकुट भीग रहा है से कुछ मैंने शब्द एवंग प्रत्य करवाए थे और अभी मैं जो हूँ मैं नर्ग से बोल रहा हूं नामक पाठ से कुछ उधारन मैं आपको समझाने जा रही हूँ तो मैंने आपको क्या कहा था, प्रत्य किसे कहते हैं, जो शब्दाम किसी शब्द के बाद में जुड़कर, ठीक है, एक नए शब्द का निर्मान करता है, उससे हम क्या कहते हैं, प्रत्य कहते हैं, जिसको हम अंग्रेजी में suffix कहते हैं, तो यहाँ पर मैं नग्ष से बोल रह हूँ, देखो, यहां से मैंने कुछ शब्द दिया जाए से मेरी, मेरी में बड़ी की मात्रा है, तो मूल शब्द जो है, मेरा होगा, और प्रत्य होगा, बड़ी होगा, क्योंकि यहां पर बड़ी की मात्रा है, ध्यान रखना, अगला जो शब्द है, फरियादी, तो फरिय फरियाद मूल शब्द हो जाएगा और प्रत्य जो होगा वहाँ है बड़ी फरियाद के साथ बड़ी फरियादी अगला शब्द देखो सस्ती तो यहाँ पे देखो सस्ता एक शब्द हो गया सस्ता जब लिख लेंगे तो बाकी रह जाता है यानि बड़ी ए की मात्रा है तो सस हो गया मूल शब्द और तुव जो है वह हो गया प्रत्य तुव बाकी था तो वह हो गया प्रत्य वैसा ही पशु तुव पशु हो गया यहां पे देखो पशु जो हो गया वह हो हो गया मूल शब्द और यह तुव बाकी है यह हो गया प्रत्य और एक शब्द देखो जिम्मेदार जिम्मेदार में जिम्मा हो गया शब्द ठीक्या मूल शब्द हो गया जिम्मा और प्रत्य हो जाएगा दार अगला उधारन देखो मैंने दिया है जैसे जोपड़ी जोपड़ के साथ बड़ी बड़ी लगा तो शब्द बन जाता है जोपड़ी भूखा भूख के साथ आप प्रतिय लगकर क्या हो जाता है शब्द बनता है भूखा यहाँ पर देखो मैंने और भी कुछ उधारन दिये हैं इस प्रकार आपको किताब में बहुत सारे उधारन मिल जाएंगे आप इन सब को प्रैक्पिस करेंगे सिरफ चाप्टर से ही नहीं आपका जो सूर्दास के पद हैं सूर्दास के अलावा जो रस्खान के सवये हैं उसम से भी आपको कुछ उधारत मिल जाएंगे जो पाठी पुस्तिका में आप लोगों की जो हिंदी साहीति का इतिहा से वंग व्याकरन प्रवेशे उसमें कुछ उधारत दिये गए हैं यहाँ पर देखो अगला शब्द है कराहता कराहा के साथ ता प्रत्य जुड़का इ हो गया प्रत्य मर कर मर हो गया मूल शब्द कर हो गया प्रत्य अगला देखो लांगता लांग हो गया मूल शब्द और ता हो गया प्रत्य यहाँ पर दूसरा और एक देखो और एक उधारन दिया जैसे धनी तो धन के साथ बड़ी इ लगाने से शब्द बन जाता है धनी तो धन हो गया एक शब्प, उसके साथ प्रत्य जुड़ता है ये पटकना, पटक हो गया क्या मूलशब और ना हो गया प्रत्य और येक उधारन मैंने या पर देखो देखो जीवित, जीव के साथ इत प्रत्य जोड़कर शब्द बनता है जीवित और एक उधारन जैसे चड़ाई, चड़ के साथ आई प्रत्य जोड़कर शब्द बनता है चड़ाई, इस प्रकार मैंने बहुत सारे उधारन देकर आपको समझाया है, आशा करती हो आपको प्रत्य समझ में आया होगा, अगर नहीं समझ में आता है तो आप हमें बता सकते हैं इससे संबंदित यह जो पीडियेफ है वह मैं आपको वीडियो के साथ ही भेज दूंगी धन्यवाद